नमस्कारम। आज हम बात करते हैं हिंदी साहित्य B.A. प्रथम वर्ष के प्रथम प्रश्न पत्र में। विषय है सूरदास की सहृदयता और भावुकता। मैं Dr. Rekha Verma, सह आचार्य राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। तो आइए आज हम बात करते हैं सूरदास की सहृदयता और भावुकता। सूरदास का भ्रमर गीत भावुकता, सरसता, चतुरता एवं वाग्वधिकता की दृष्टि से हिंदी काव्य की अमूल्य निधि है। इस काव्य में हम श्री कृष्ण के मथुरा चले जाने पर उनकी वियोग की व्यथा को सहती हुई आंसू बहाने वाली गोपियों की कोमल हृदय की सरस अभिव्यक्ति मिलती है। सूर ने पुरुष हृदय को भी उनकी तुलना में कठोर नहीं सिद्ध किया है। सूर काव्य में श्री कृष्ण एवं उद्धव दो प्रधान पुरुषों का वर्णन करते हैं। दोनों में पाठक को प्रारंभ में कुछ कठोरता का आभास मिलता है। श्री कृष्ण इसलिए कठोर प्रतीत होते हैं क्योंकि वे गोपियों को विरह सिंधु में डुबोकर स्वयं मथुरा रह रहे हैं और उद्धव इसलिए कठोर जान पड़ते हैं क्योंकि वे गोपियों की करुणावस्था को आंखों से देखकर भी नीरस ज्ञानोपदेश देने के लिए उद्यत होते हैं। यह सूरदास की अद्भुत प्रतिभा का ही कार्य रहा है कि उन्होंने कठोर प्रतीत होने वाले इन दोनों पुरुषों के हृदय में छिपी हुई समस्त कोमलता को अद्भुत कौशल के साथ अनावृत कर दिया। श्री कृष्ण गोकुल लौटकर नहीं जाते, लेकिन गोकुल वासियों की याद में बहुत छटपटाते हैं और कहते हैं, ऊधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, कहकर अपनी समस्त वेदना को प्रकट कर देते हैं। उद्धव अपने ज्ञान पर गर्व करके मुस्कुराकर गोकुल जाने को तैयार होते हैं। गोपियों के सम्मुख पहुंचकर उन्हें नीरस उपदेश देते हैं।
तथापि जब वे लौट कर आते हैं तो श्री कृष्ण को दिन दस घोष चलो गोपाल की प्रार्थना सुनाते हैं। तब मानो कवि उनके हृदय को पुरुषोचित समस्त कोमलता से ओतप्रोत कर देता है। यह कोमलता ही वह सहृदयता और भावुकता है, जिसका भ्रमर गीत के किसी पात्र में अभाव नहीं है। पुरुष हृदय दूसरों की करुणा को देख द्रवित होता है और नारी हृदय स्वतः द्रवणशील तथा कोमल होता है। इसी कारण सूर दोनों वर्गों के पात्रों की भावनाओं के माध्यम से अपनी समस्त सहृदय सहृदयता और भावुकता लेकर भ्रमर गीत में अवतीर्ण हुए हैं। पुरुष के हृदय को जो पुरुषोचित कठोरता की आवरण में नारी जैसी नवनीत सी कोमलता छिपाई रहता है, सहृदय एवं भावुक बनाने के लिए नारी हृदय की कोमलता मात्र पर्याप्त नहीं है, बल्कि वाकचातुरी एवं वाग्वैदिकता के साथ सरस आघात भी उसके लिए अपेक्षित है। तभी उसकी कठोरता का आवरण टूटकर अलग हो सकता है। सूर की गोपियों में इन दोनों बातों का पर्याप्त विकसित रूप पाते हैं। वे बड़ी चतुरता और वाग्विदग्धता से उद्धव की कठोर उपदेशों का सरस तर्कों से उत्तर देती हैं और श्री कृष्ण के प्रति अनेक उपालंब सुनाकर अद्भुत वक्रोक्तियों से उन्हें इतना धक्का देती हैं, इतना छका देती हैं कि वे अपना निर्गुण का भारी भरकम आवरण उतार फेंकने की तैयारी करने लगते हैं। इस प्रकार सूर ने अपने भ्रमर गीत को सहृदयता, भावुकता, चतुरता और वाग्विदग्धता की अनेक उक्तियों से भरकर अत्यंत सरस बना दिया है।
सूर की भ्रमर गीत में जो चतुरता और वाग विदग्धता पाई जाती है, वह उक्ति चमत्कार की अतिशयता से प्रसूत नहीं, बल्कि उसमें हम भावातिरेक का स्पष्ट दर्शन देखते हैं। जिस प्रकार किसी बाह्य कारण से सरोवर का जल हिल उठता है और उसमें उठने वाली वक्र तरंगें विभिन्न रूपों में स्पंदित होती हुई तट तक अपना रूप सौंदर्य बिखेरती हैं, उसी प्रकार सूर के हृदय में भी गोपियों की विरह व्यथा को उद्वेलित करने वाले उद्धव के कारण उठती हुई भाव लहरियाँ सरस वक्रोक्तियों के रूप में अभिव्यक्त होती हैं। उन्होंने अपनी वाणी को जब गोपियों की विरह व्यथा का रूप देकर भक्ति और प्रेम की रक्षा के लिए उद्धव को भेजा, तब व्यथा स्वतः चतुरता एवं वाग विदग्धता का सहारा लेकर अभिव्यक्त हो उठी। कंस की आमत आमंत्रण पर मथुरा आई कृष्ण उसे मारकर वहीं रहने को विवश होते हैं। तब वे अत्यंत मार्मिक शब्दों में गोकुलवासियों का इस प्रकार स्मरण करते हैं। उदाहरण दिया है। सुनहु उपंग सुत मोही नहीं, विसरत ब्रजवासी सुखदाई। यह चित हो जाऊँ मैं अब ही, यहाँ नहीं मन लागत। किंतु उनकी इस भावुकता में उनकी सहृदयता और वाक्चातुरी का भी सुंदर सम्मिश्रण हुआ है, जो इस दूसरे पद में व्यंजित है। उदाहरण है, कहियो नंद कठोर भय, हम दो बीरे डारी पर घरे मानो थाती सौंप गए। तनक तनक ते पाले बड़े किए, बहुत सुख दिख राए, गोचारण को चलत हमारी पीछे कोसन आए।
श्री कृष्ण अत्यंत भाव विभोर होकर ब्रजवासियों के साथ अपने माता पिता का भी स्मरण कर रहे हैं। किंतु साथ ही वे ब्रज न जाने की भूल को भी छिपाना चाहते हैं। बाबू गुलाब राय ने लिखा है, सूर ने विरह वर्णन में व्यंजना शक्ति का खूब प्रयोग किया है। गोपियां कृष्ण को ब्रज में आने का संदेशा भेजती हैं और इसके द्वारा अपनी विरह दशा का व्यंजना कर देती हैं। उदाहरण हैं, सब बल्लभी कहती हरिसो दिन मधुपुरी रहो। दूसरा उदाहरण है, आज काल तुम हूँ देखत हूँ तपति तरनी समचंद। अन्य एक और उदाहरण है, सिंही वृकन सम गाय बच व्रज बीथिन बीथिन डोलत। इस संदेश द्वारा गोपियों ने अपनी मानसिक दशा का भी वर्णन कर दिया। विरही को जब साक्षात दर्शन का सुख नहीं मिलता, तब वह गुण कथन, नाम स्मरण तथा लीलाओं के अनुकरण द्वारा एक प्रकार का मानसिक प्रत्यक्ष सा कर लेता है। एक और प्रसंग है मुरली प्रसंग का। मुरली प्रसंग में गोपियों की वचन चातुरी के अनेक रूप मिलते हैं। डॉक्टर चंद्रभान रावत ने कहा है, मुरली प्रसंग में वाग वैदग्ध्य और उक्ति चमत्कार अपने चरम पर है। मुरली से संबद्ध गीत भी सूर साहित्य में एक विशिष्ट स्थान रखते हैं।
गोपियों का मुरली के प्रति ईर्ष्या भाव है, क्योंकि कृष्ण उसे कभी भी अपने अधरों से अलग नहीं करते, उसी की रंग में रंग गई हैं। डॉक्टर मनमोहन ने भी लिखा है, मुरली प्रसंग में भी वचन चातुरी के अनेक स्थल हैं। कृष्ण के अधरों पर विराजमान मुरली को देखकर गोपियों में ईर्ष्या भाव जागृत होता है। वे उसे बुरा भला कहती हैं कि नीच कुल धर्म वाली मुरली सब प्रकार से पतित है। तभी तो उसने कृष्ण को अपने वश में कर लिया। कृष्ण का क्या दोष? आखिर पुरुष ठहरे। मुरली ने ही उन्हें बुला लिया है। भ्रमर गीत प्रसंग में गोपियों की वचन वक्रता का सौंदर्य निखर कर हमारे सामने आता है। गोप ललनाओं के मुख से निकलने वाली ये वक्रोक्तियाँ माधुर्य रस में डूबी हुई हैं। इनमें एक और तो प्रेमा अनुभूति की अनन्यता है तो दूसरी ओर उक्ति वैचित्र के द्वारा सूरदास जी ने रसानुभूति कराने का सफल प्रयास किया है। भ्रमर गीत प्रसंग में सूर ने कहीं शब्द, कहीं अर्थ और कहीं उपमान को लेकर भाव प्रेरित वाग्वैदिकता प्रस्तुत की है।
सूरदास जी ने विनोदपूर्ण वचन चातुर्य से, उपहासपूर्ण वचन चातुर्य से, व्याज निंदा वचन चातुर्य से और कटुक्तियों में वचन चातुर्य से अपनी बात कही है। और वे इस चातुर्य की बात उद्धव से कैसे कहती हैं? उदाहरण है। उधो मनमानी की बात, उधो मनमानी की बात, ज्यों पतंग हित जानी आपनी दीपक सो लिपटात। इस प्रकार से सूरदास जी ने निर्गुण और सगुण प्रसंग में भी सूर की गोपियों की वाग्विदग्धता को भी अत्यंत अनूठे रूप में प्रस्तुत किया है। ऐसा लगता है जैसे कि जगत के नाना रूपों में ब्रह्म की जो प्रत्यक्ष सत्ता दिखाई पड़ रही है, उसका जो सगुण रूप चारों ओर भासित हो रहा है, उसका बार बार निषेध और निर्गुण ब्रह्म का अत्यंत सूक्ष्म निरूपण सुनकर गोपियां उद्धव से कहती हों कि तुम क्यों व्यर्थ तिनके की ओट में इतना भारी भरकम दमकता हुआ सुमेरु छुपाने का प्रयास कर रहे हो। इस प्रकार से सूरदास ने गोपियों के माध्यम भ्रमर गीत सार में गोपियों के माध्यम से चतुरता और वाग्विदग्धता को प्रस्तुत किया है। धन्यवाद।